Hello friends, easy to healthy kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज फिर एक रेसिपी के साथ मैं हाजिर हूँ। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ आंवला की कैंडी, जो खाने में बहुत ही चटपटी होती है और आप इसे साल दो साल तक रख के खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं आंवला, ये हाफ के जी के करीब में है और इसे हम लोग कुकर में डालकर अभी पकाएंगे। तो यहाँ पे मैंने कुकर लिया है और इसमें सारे आंवलों को मैं इसमें डाल दूँगी। तो ये कैंडी बहुत ही चटपटी और बहुत ही मज़ेदार बनती है और घर में बना रहे हैं तो आप इसे अपने मन मुताबिक बनाएं, जैसा आपको पसंद हो खाने का, खट्टा मीठा तीखा, आप उस तरह से बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी, एक बाउल मैंने चीनी ली है, ये हाफ़ कप के करीब में है। ऐसे आप हाफ़ के रेशियो में ले सकते हैं, जैसे आधा केजी आंवला है तो एक पाव यहाँ पे चीनी ले सकते हैं। और यहीं पे थोड़ा सा डाल देंगे पानी ताकि चीनी जले नहीं। और अब ढक्कन को बंद करके तेज़ आंच पे एक विसिल लगाएंगे। तो इसे पकने देते हैं और मसाले देख लेते हैं कि इसमें मैं क्या डालूंगी। तो यहाँ पे जीरा है वन टीस्पून, अजवाइन है one teaspoon, half teaspoon कलौंजी और चार लौंग, दो इलायची और थोड़े से काला नमक। तो अजवाइन और जीरा को भून के पीसेंगे और कलौंजी को बिना भूंजे ही पीसेंगे और इन तीनों को भून लेंगे पहले। तो ये देखिए आंवला अच्छे से पक गया है और अब इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक थाली ली है और उसमें इसे निकाल लेंगे। और इसके सारे पीसेस को अलग-अलग कर देंगे और बीज को हटा देंगे। तो आंवला सेहत के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, चाहे आप इसे जिस रूप में भी खाएं, ये बॉडी को बहुत ही फ़ायदा पहुंचाता है, सेहतमंद है आंवला। तो आप एक बार इस तरह से कैंडी बनाकर ज़रूर देखें, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये देखिए मैंने सारे पीसेस को अलग कर लिए हैं और ये पानी को फेंकेंगे नहीं, इसे पी कभी भी पी सकते हैं, शरबत में बना करके या फिर आप इसे चटनी में डालकर बना सकते हैं। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ शुगर पाउडर।
और ये काला नमक और सारे मसालों को मैंने पीस लिया है, वो भी डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे चीनी कम डाला था आंवला के साथ, तो मैं ऊपर से थोड़ा सा यहाँ पे मिक्स कर रही हूँ। अगर आप हाफ़ वाले रेशियो में डाल रहे हैं, जैसे हाफ़ के जी आंवला और एक पाव चीनी लेंगे, तो उसमें आपको नहीं डालना पड़ेगा चीनी ऊपर से। आप चाहे तो कैंडी के ऊपर से लगा के डब्बा में बंद करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा चीनी डाला है और सारे मसालों को अच्छे से मिलाकर मिक्स कर ले। तो हल्के हाथों से मिला दें अच्छे से, सारे पीस में लग जाने चाहिए मसाला। और अब मैं इसे दो थाली में अच्छे से फैला लूँगी। आप इस कैंडी को जहाँ तक कोशिश करें शीशा के बर्तन में या फिर स्टील के बर्तन में ही बनाएं, प्लास्टिक के बर्तन में नहीं सुखाएं। तो ये देखिए, मैं अच्छे से फैला ली हूँ स्टील के थाली में और इसे धूप में रख के दो से तीन दिन तक सुखाएंगे। तो ऊपर से कॉटन कपड़ा डाल दें ताकि कोई डस्ट नहीं पड़े। तो ये देखिए, सूख जाने के बाद मैंने पहले से ही बना के रखा है, तो ये ऐसा हो जाता है और बिल्कुल आम पापड़ के जैसा सॉफ्ट रहता है ये और जल्दी ख़राब भी नहीं होता। जैसा कि मैंने बताया, आप एक दो साल तक अच्छे से रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। मैं अभी इसे तोड़कर भी दिखाऊंगी कि ये अंदर से कितना सॉफ्ट होता है। ये देखिए, और ये बहुत ही चटपटा बनता है। आप कभी भी इसे खा सकते हैं, खाने के बाद खाएं या सुबह खाएं, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और आप इसे एयर टाइट डब्बे में रखें, ये बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए फिर आप इसे ट्राई कीजिए Amla candy को, चटपटी Amla candy. तो चलिए बनाइए और आप ट्राई कीजिए कि कैसा लगा और हमें ज़रूर बताएं कि कैसा लगा टेस्ट में। चलिए, thank you, bye bye.